नमस्कार दोस्तों, Getsuccess247 के एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों आप सभी के लिए लेके आ चुका हूँ फिर से rajasthan current affairs का एक और वीडियो। आज है 18 मई, तो 18 मई की मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs यहाँ पे देखने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक कमेंट और शेयर जरूर करना। तो चलिए, कल जो मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था पहले उसका जवाब आपको यहाँ पे दे देता हूँ कि किस नृत्य को राई नृत्य कहा जाता है। आप सभी ने सही जवाब दिया था गौरी नृत्य को। बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाता। अब आज के लिए आपका क्वेश्चन जिसका जवाब आपको देना है कमेंट बॉक्स में कि रामदेव जी के मंदिरों में फहराने वाली ध्वजा को क्या कहा जाता है। ऑप्शन आपके सामने है नेजा, पतंगी, पताका या फिर फहरी। तो इसका जवाब दे दीजिए आप फटाफट से कमेंट बॉक्स में। चलिए आज के करंट अफेयर के क्वेश्चन के साथ यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन, अखिल भारतीय भवानी प्रसाद मिश्र कविता पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? ये राजस्थान पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये जिसे दिया गया है वो राजस्थान के निवासी है। ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा डी वाला, इंदु शेखर तत्पुरुष को ये पुरस्कार दिया गया है, अखिल भारतीय भवानी प्रसाद मिश्र कविता पुरस्कार। ठीक है, ये बेसिकली कहाँ के रहने वाले हैं? सवाई माधोपुर जिले के। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात कर लेते हैं डिटेल के अंदर कि साहित्य अकादमी भोपाल द्वारा कविता संग्रह पर दिया जाने वाला प्रतिष्ठित अखिल भारतीय भवानी प्रसाद मिश्र कविता पुरस्कार गंगापुर सिटी निवासी इंदु शेखर तत्पुरुष को उनके काव्य संग्रह पीठ पर आंख के लिए दिया गया। यानी कि कौन से काव्य संग्रह के लिए दिया गया ये भी आप याद रखना। पीठ पर आंख कहाँ के रहने वाले हैं? गंगापुर सिटी के, जो कि आता है सवाई माधोपुर जिले में। पुरस्कार स्वरूप का आ, उनको पुरस्कार के रूप में 1 लाख रुपए की राशि का चेक दिया गया है। इसके अलावा गंगापुर सिटी निवासी डॉक्टर इंदुशेखर तत्पुरुष राजस्थान साहित्य अकादमी के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट यहाँ पे फैक्ट बन जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं कि उड़ान योजना के तहत किस राज्य को बेस्ट प्रोएक्टिव स्टेट अवार्ड से नवाजा गया है। उड़ान योजना के तहत किस राज्य को best proactive state award award से नवाजा गया है? वो है दोस्तों राजस्थान। ए ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट होगा। यहाँ पे भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स की बात कर लेते हैं कि देश के प्रमुख शहरों को जयपुर के हवाई रूट से जोड़ने के लिए राज्य सरकार को बेस्ट प्रोएक्टिव स्टेट का अवार्ड मिला है। किस लिए मिला है पता चल गया आपको। अगला पॉइंट, नागरिक उड्डयन मंत्रालय की ओर से हैदराबाद में आयोजित की गई wings 2020 flying for all summit में राज्य सरकार को यह अवार्ड प्रदान किया गया। उसके अलावा उड़ान योजना के तहत दिल्ली से बीकानेर, जयपुर से जैसलमेर, दिल्ली, आगरा और जयपुर, वाराणसी आगरा और जयपुर वाराणसी आगरा व जयपुर, जयपुर से बीकानेर, दिल्ली से किशनगढ़ के लिए उड़ान योजना के तहत हवाई सेवाएं शुरू की गई। यानी कि इस योजना के तहत इतनी सारी हवाई सेवाएं शुरू की गई, ये आप सभी को यहाँ पे पता चल चुकी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं।
क्या हाल ही में राजस्थान राजस्व विभाग ने राज्य में राजस्व दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की है? यह अभी मनाया नहीं गया है, इसकी घोषणा की गई है डेट की, वो डेट आपको यहाँ पे बतानी है। कि हाल ही में राजस्थान राजस्व विभाग ने राज्य में राजस्व दिवस कब मनाए जाने की घोषणा की है? तो दोस्तों ये की है 15 अक्टूबर को, यानी कि बी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आने वाले 15 अक्टूबर को राजस्व दिवस मनाया जाएगा। चलिए यहाँ पे इंपॉर्टेंट फैक्ट की बात कर लेते हैं कि राजस्थान में 15 अक्टूबर का दिन हर साल राजस्व दिवस के रूप में मनाया जाएगा। राजस्व मंत्री हरीश चौधरी ने इसकी घोषणा विधानसभा में की है। तो राजस्व मंत्री कौन है राजस्थान के? हरीश चौधरी। उन्होंने इसकी घोषणा की है कि हर साल 15 अक्टूबर को राजस्व दिवस के रूप में मनाया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं। आज इंपॉर्टेंट डेज से संबंधित क्वेश्चन ज़्यादा है तो आप वो भी देखिएगा। चौथा question, world AIDS vaccine day कब मनाया जाता है? वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे कब मनाया जाता है, यानी कि इसे और क्या भी कहते हैं और किस नाम से जानते हैं? H I V vaccine awareness day, इसे इस नाम से भी जाना जाता है। तो दोस्तों ये मनाया जाता है हर साल 18 मई को। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है, डेज का क्वेश्चन है। और इसकी एक और बात कर लेते हैं कि पहली बार कब मनाया गया था। पहली बार 18 मई उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी कि 1998 के अंदर पहली बार ये दिवस मनाया गया था 18 मई को। उसके बाद से लगातार ये मनाया जा रहा है। अब आ गया है आपका 2020, तो इम्पोर्टेंट हो गया आपके लिए, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं। पांचवा, इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल म्यूजियम डे कब मनाया जाता है? ये भी आपके 18 मई को मनाया जाता है। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। बेसिकली इसका एम क्या है? To raise awareness about museum and their role in society, यानी कि अवेयरनेस बढ़ाना। किसकी अवेयरनेस? म्यूजियम वगैरह की जो अवेयरनेस है वो बढ़ाना आपके आसपास की सोसाइटी में और उसके रोल की, ठीक है। और बेसिकली ये जो दिवस है, इंटरनेशनल म्यूजियम डे है, ये किसके द्वारा मनाया जाता है, किसके द्वारा ये बनाया गया है, क्रिएट किया गया है? The international council of museum, ठीक है, the international council of museum के द्वारा इसे बनाया गया था। कब? 1977 में, ठीक है, तब से ये मनाया जा रहा है। नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं इंटरनेशनल डे ऑफ लाइट कब मनाया जाता है? जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है, आज जो जो क्वेश्चंस है वो ये दिवस के क्वेश्चन यानी कि डेज के क्वेश्चन ज़्यादा लिए मैंने।
International day of light basically मनाया जाता है दोस्तों 16 मई को, हर साल 16 मई को ये दिवस मनाया जाता है। लेज़र लाइट का जो पहला सफल संचालन किया गया था किसके द्वारा, नाम यहाँ पे लिख देता हूँ, थियोडोर मेमन द्वारा, M A I M A N, Theodore Maiman द्वारा जो लेज़र लाइट का पहला सफल संचालन किया गया था, उनके द्वारा ये जो सफल परीक्षण किया गया है उसकी बेसिकली एनिवर्सरी मनाने के लिए, यानी कि जो फर्स्ट सक्सेसफुल ऑपरेशन हुआ था लेज़र लाइट का संचालन किया गया था 1960 में, तो उसी की एनिवर्सरी के रूप में, ठीक है, हर साल ये मनाया जाता है 16 मई को। और जो बेसिकली थियोडोर मेमन है ये बेसिकली एक इंजीनियर और फिजिस्ट थे, तो इस चीज़ के लिए मनाया जाता है, वो डिटेल मैंने आपको यहाँ पे बता दी। चलिए अगले क्वेश्चन की बात करते हैं कि नेशनल डेंगू डे कब मनाया जाता है, यानी कि राष्ट्रीय डेंगू दिवस, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। राष्ट्रीय डेंगू दिवस बेसिकली हर साल 16 मई को मनाया जाता है। तो आज मैंने आपको चार दिवस के बारे में यहाँ पे बता दिया है, इंपॉर्टेंट है, चारों ही याद कर लेना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की यहाँ पे बात करते हैं कि हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने किसे वनडे क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया है। हाल ही में पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने किसे वनडे क्रिकेट टीम का कप्तान बनाया है? किसे बनाया दोस्तों? बाबर आजम को। सी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। साथ ही साथ बाबर आजम पाकिस्तान जो क्रिकेट टीम है उसके टी ट्वेंटी फॉर्मेट का जो होता है उसके भी कप्तान है, यानी कि वनडे और टी ट्वेंटी दोनों के कप्तान बाबर आजम बन गए हैं। टेस्ट के कप्तान कौन है? अजहर अली। अजहर अली टेस्ट के कप्तान है। सरफराज जो अहमद है ये पहले तीनों फॉर्मेट में कैप्ट कैप्टन थे, कप्तान थे, अब ये कप्तान नहीं है, ठीक है। तो ये तो बात हो गई। और उमर अकमल जो मैंने यहाँ पे ऑप्शन में दे रखा है ये भी अभी करंट में चर्चा में रहे थे। क्यों रहे थे? क्योंकि तीन साल का इन पे बैन लगा दिया गया है। तो पाकिस्तान को लेके करंट अफेयर के काफ़ी क्वेश्चन बन रहे हैं, आगे यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो मैप में आप ये देख लीजिए, ये है पाकिस्तान और कैपिटल इसकी इस्लामाबाद है, करेंसी है कि पाकिस्तानी रुपी है, पीएम इमरान खान है, प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी। रेड क्लिफ रेखा कहलाती है भारत और पाकिस्तान के बीच की जो लाइन है, ये चीज़ आपको पता है। इसके बाद जो इमरान खान की पार्टी का नाम ये एग्ज़ाम में आ चुका है, ये 2019 के अंदर एक एग्ज़ाम में आ चुका है। इनकी पार्टी का नाम पाक तहरीक ए इंसाफ, ये याद रख लेना, ये पहले भी एग्ज़ाम में आ चुका है। और करंट के पाकिस्तान के संबंधित क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। सना मीर, नाम याद रखना, सना मीर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से इन्होंने संन्यास की घोषणा कर दी, यानी कि ये पाकिस्तान क्रिकेट टीम की एक सदस्य थी, उन्होंने अभी संन्यास की यहाँ पे घोषणा कर दी है। वुमेन टीम की थी, पाकिस्तान वुमेन्स टीम की। उसके अलावा उमर अकमल का मैंने आपको यहाँ पे बता ही दिया, तीन साल का उन पर बैन लगा दिया गया है। राहुल देव, मैंने आपको ये क्वेश्चन करवा भी दिया है current affairs में।
राहुल देव, ये नाम याद रखना क्योंकि पाकिस्तान एयरफोर्स के पहले हिंदू पायलट बन गए हैं अभी। पाकिस्तान एयरफोर्स में शामिल होने वाले पहले हिंदू पायलट बने हैं राहुल देव। सुमन कुमारी, नाम याद रखना, 2019 में क्वेश्चन आ चुका है आपके एग्जाम में। पाकिस्तान में हिंदू समुदाय की पहली महिला जज बनी थी सुमन कुमारी, ये आपके एग्जाम में आ चुका है। तो करंट में काफ़ी सारे क्वेश्चन बनते हैं पाकिस्तान से, जो मैंने आपको डिटेल में सारे बता दिए हैं। चलिए अगले यहाँ पे बात करते हैं कि हाल ही में किसने world economic situation and prospects report जारी की है। हाल ही में किसने world economic situation and prospect report जारी की है? तो दोस्तों ये की है यूएन ने, यूनाइटेड नेशन ने। डी ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ी सी इसकी बात कर लेते हैं कि ये रिपोर्ट है क्या basically. World economic situation and prospect report में क्या बताया गया है। इस रिपोर्ट के मुताबिक 2020 के मध्य तक, यानी कि मिडल तक, ठीक है, क्या होगा मिडल तक भारत की जो विकास दर है वो कितने रहने का अनुमान है, 1.2% की दर से बढ़ सकती है। भारत की जो विकास दर है वो इन्होंने बताया है कि 1.2% की दर से बढ़ सकती है। अभी जो चालू वित्त वर्ष है उसी की बात कर रहे हैं। यूएन की यहाँ पे बात करें, यूनाइटेड नेशन इसका नाम है, स्थापना हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को। 24 अक्टूबर 1945 की इसकी स्थापना हुई थी और और 24 अक्टूबर को ही यूनाइटेड नेशन डे भी मनाया जाता है। हेडक्वार्टर इसका न्यूयॉर्क में है, हेडक्वार्टर हो गया न्यूयॉर्क में। सेक्रेटरी जनरल इसके कौन है? एंटोनियो गुटेरेस, जो कि पुर्तगाल के हैं। तो ये यूएन के बारे में पूरी डिटेल हो गई है और ये रिपोर्ट के बारे में मैंने आपको डिटेल में यहाँ पे बताई दी है। और अभी तक अगर आपने वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए, कोई भी आपका डाउट है तो, और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में इसे शेयर कीजिए। और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। और पीडीएफ की अगर बात करूं तो आपको Telegram Channel पे मिल जाएगी, उसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, लिंक को क्लिक करो और Telegram Channel को फॉलो कर लो, वहाँ पे आपको सारी पीडीएफ मिल जाएगी, पहले की भी और इस वीडियो की भी। तो सभी पीडीएफ वहाँ से ले लेना, आराम से पढ़ लेना। ये वाला वीडियो मेरे हिसाब से आपको अच्छा लगा होगा, लाइक करके जल्दी से बता दीजिए, कोई भी डाउट है तो कमेंट कर दीजिए। तो दोस्तों धन्यवाद, मिलते हैं एक वीडियो में।